अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। Welcome back to my channel and welcome back to another vlog. यहाँ पे मॉर्निंग का टाइम है और मैं ना एक हेल्दी सा नाश्ता बना रही हूँ अपने लिए। काफ़ी दिनों से मेरा दिल कर रहा था कि बनाना Pancakes बनाऊँ, तो घर में बनाना ख़त्म हो रहे थे तो रात ही हम लोग लेके आए हैं। तो दिस मॉर्निंग फिर मैंने कहा यही बना लेती हूँ अपने लिए। रूहान तो ना मॉर्निंग में कोई ना मीठी चीज़ नहीं खाता, तो मैंने एक बनाना लिया है और उसको ना मैंने हाफ से ज़्यादा इस प्लेट में डाल दिया था। उसके बाद टू से थ्री टेबल स्पून मैंने ना होल ओट्स जो होते हैं ना वो डाले हैं, एक एग ऐड कर दिया और थोड़ा सा इसमें मैंने वनीला एसेंस डाल दिया। वन फोर्थ टी स्पून जो है वो इसमें जाएगा बेकिंग पाउडर। अभी इसको ना मिक्सअप कर लूँगी मैं। ये जो रोल्ड ओट्स होते हैं ना इनको आप ग्राइंड करके भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसको एज it is ही डाला है। थोड़ा सा इसमें ना मैं दूध शामिल करूँगी ताकि इसका ना टेक्सचर जो है ना वो Pancakes बनाने के लिए बिल्कुल परफेक्ट हो जाए। तो अभी मैं ना फ्राई पैन में थोड़ा सा ऑयल कर दूँगी, यहाँ पे छिड़क दूँगी। ये ना ऑयल की बोतल बिल्कुल भी अच्छी नहीं निकली। कुछ दिन पहले ही मैंने अपनी ना शॉपिंग शेयर की थी आप लोगों के साथ, तो मैंने कहा बताऊंगी कि ये ऑयल की बोतल सही निकल रही है या नहीं। पता नहीं क्यों ये ऑयल की बोतल्स जो होती हैं ना, ये पानी तो सही मतलब प्रेशर से आता है जैसे फुहार की तरह, लेकिन ऑयल जब डालो तो वो फिर सही से नहीं निकलता। तो खैर एनीवे ये यहाँ पे ना मैंने Pancakes जो है वो बनाने स्टार्ट कर दिए थे। इनका ना थोड़ा वेट करना पड़ता है, मतलब थोड़ा लो हीट पे बनते हैं ये। जब इनके ऊपर ना छोटे छोटे से सुराख से बनने स्टार्ट हो जाए ना, it means कि ये नीचे से ना रेड हो चुके हैं। तो इस तरह से तकरीबन टोटल फोर Pancakes जो थे ना इस मिक्सचर से बन गए थे। और ये बिल्कुल पोर्शन कंट्रोल के हिसाब से है नाश्ता। इवन कि आप ये सारे मतलब फोर के फोर ही अगर खाएंगे ना तो आप तकरीबन मतलब शाम तक आपको भूख फील नहीं होगी। ये जो ओट्स होते हैं ना बहुत देर से हज़म होते हैं और है भी हेल्दी ऑप्शन। खैर हस्बैंड और रूहान के लिए मैंने यहाँ पे नमकीन फ्रेंच टोस्ट बना लिए थे, उनको Pancakes नहीं खाने थे। बस मुझे ही शौक़ होता है इस तरह के ना न्यू एक्सपेरिमेंट करने की। खैर ये न्यू तो नहीं है मेरा एक्सपेरिमेंट, मैं पहले भी बनाती रहती हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों जब मैं वेट लूज़ पे होती हूँ ना तो मुझे डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ आते हैं और फिर मैं उनको ट्राई भी करती रहती हूँ और अच्छा लगता है, कलरफुल लाइफ हो जाती है।
और जब वेट लूज़ पे नहीं होती ना, फिर वही डेली की रूटीन होती है, वही मतलब सिंपल वाले राइस बना लिए या मतलब जो खाने में आम घरों में बनता है वही कुछ एक्सपेरिमेंट नहीं होते फिर। तो खैर यहाँ पे उनका नाश्ता भी रेडी हो चुका था, मेरे Pancakes भी रेडी थे। थोड़ा सा मैंने जो बनाना बचाया था ना वो मैंने यहाँ पे गार्निश करने के लिए दो तीन स्लाइस जो है ना रख दी हैं, और ऊपर से मैंने थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी जैम डाला था, सॉरी स्ट्रॉबेरी सिरप डाला था इसके ऊपर। इसके जगह आप ना हनी भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें स्वीटनेस जो है वो सिर्फ बनाना की वजह से ही होती है, और इसके ऊपर मैंने कुछ नहीं ऐड किया था ना, मतलब चीनी वगैरह नहीं डाली थी, तो इसलिए दिल होता है कि मेपल सिरप या हनी डालें तो वो भी डाला जा सकता है। यहाँ पे घर के काम शाम जो है ना वो स्टार्ट हो चुके हैं, और आज मेरा काम ये था कि मैंने ना फ्रिज को ऊपर से साफ़ करना था। इसमें ना बहुत ज़्यादा कचरा हो रहा था, जो चीज़ मतलब रूहान से हमने बचानी होती है ना वो हम फ्रिज के ऊपर रख देते हैं। तो इवन कि मेरी रिंग लाइट और काफ़ी एक्स्ट्रा चीज़ें जो थी ना वो पड़ी हुई थी, तो मैंने कहा इसको ना आज साफ़ करती हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक डब्बा, एक ना आपको DIY बताती हूँ out of waste. तो ये ना सर्फ का डब्बा है, तो अभी सर्फ न्यू ही लेके आए थे तो मुझे ये चाहिए था। सर्फ मैंने निकाल के रख लिया, तो इसको ना फिर मैं कट करने लगी, याद आया कि हस्बैंड की ना की रिंग में ना इस तरह का वो है, कटर है, तो मैंने उन्हें कहा कि आप मुझे यहाँ से काट देंगे, कह रहे लाओ मैं ही बना देता हूँ। मैंने कहा चलें ठीक है, नेकी और पूछ पूछ। तो जब वो फिर उन्होंने सफाई से काट दिया तो मैंने कहा इसके ऊपर ना मैंने ऐसे पेपर भी लगाना है, तो कह रहे लाओ ये भी मैं लगा देता हूँ। मैं इनको कह रही, मैंने कहा बंदे को ना इतना नफीस भी नहीं होना चाहिए, पहले उन्होंने ना स्केल के साथ निशान लगाए हैं, फिर कटर के साथ कट किया है बाद में। तो कह रहे अच्छा मैं ऐसे उल्टा सीधा बलों वाला डाल बना के ना तो तुम्हें दे देता तो फिर सही था, तुमने भी कहना था कि काम मैंने कह ही दिया है तो आपने ना बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। ये देखे बॉक्स यहाँ पे रेडी हो चुका हुआ है और ये कितना प्यारा लगता है। अगर लाइनिंग की बजाय किसी और डिज़ाइनिंग में भी होता ना तो अच्छा लगना था, और देखने में बिल्कुल भी फील नहीं हो रहा कि ये उस चीज़ से बनाया हुआ है। ये बॉटल्स मैं इसमें क्यों रख रही हूँ, क्योंकि फ्रिज के ऊपर इस तरह की स्प्रे की बॉटल्स पड़ी होती हैं ना जो ख़तरनाक होती हैं, तो उनको ना समटाइम एक को हाथ लगता था तो टक टक सारी नीचे गिर जाती थी। तो फिर मैंने कहा इसको ना किसी बास्केट वगैरह में रखना चाहिए ताकि ये गिरे ना। तो ये क्लीनर जो मैं घर में बनाती हूँ डस्टिंग वगैरह के साथ यूज़ करने वाला, वो फिर मैंने सारी चीज़ें इसमें रख दी, दो तीन बॉटल्स थी, साथ में ये टोकरी रख दी। जब बनाना ऐसे ऐसे कच्चे होते हैं जो हम मार्केट से लाते हैं वो रखने के लिए होता है, और साथ में ना ये कॉइन का एक छोटा सा बॉक्स है, इसमें कॉइन जो है ना वो हमने डाले हुए होते हैं कि वक्त ज़रूरत हमें ना फिर वो मिल जाए। तो ये मेरा आज का जो टास्क था ना वो कंप्लीट हो गया और मेरी फ्रिज जो है ना ऊपर से साफ़ सुथरी हो गई है।
तो यहाँ पे है शाम का टाइम, फिर किचन में मैं आ गई थी, मेरे कुछ काम और पेंडिंग थे करने वाले, मैंने कहा उनको फिनिश कर लेती हूँ फिर खाने की तरफ जाऊँगी। तो यहाँ पे ना दो तीन स्लाइस जो है ब्रेड के हैं, तो उनको वो जो ऊपर और नीचे वाला हिस्सा होता है ना ब्रेड का, उनको मैंने क्रम्स क्रम्स कर लिया है चॉपर में डाल के। और यहाँ पे ना मैं बना रही थी शामी कबाब, और इस बार शामी कबाब जो है वो मैंने चिकन के नहीं बनाए, मटन के बनाए हैं। और मटन जो है ना गलने में इतना टाइम लेता है बहुत ज़्यादा, और दाल जो है उसका बिल्कुल कचूमर निकल गया था, जिसकी वजह से ना वो मिक्सचर जो है वो थोड़ा पतला हो गया था। तो इसलिए ये वाले ब्रेड क्रम्स जो है ना ये मैंने फिर इसके अंदर डाले हैं ताकि ये थोड़ा सा ना थिक हो जाए और इसको मैं फिर कबाब्स बना सकूँ। तो अभी मैंने कोरिएंडर लीव्स डाल दी है, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा ना इसमें सूखा धनिया पाउडर ऐड किया है। अच्छा, इसकी रेसिपी मैं इसलिए शेयर नहीं कर रही क्योंकि मैं हमेशा एक ही तरह के इंग्रेडिएंट्स के साथ कबाब्स बनाती हूँ। फ़र्क सिर्फ इतना है कि इस बार ना मैंने इसमें मटन डाला है, पहले मैं चिकन के साथ बनाती हूँ। तो मैं ना किसी और रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दूंगी, आप वहाँ से देख लें कि मैं ना किस तरह से बनाती हूँ कबाब। बस हस्बैंड ने कहा कि या अब जो गोश्त पड़ा हुआ है ना इसका मटन का, वो मैंने नहीं खाना, इसके कबाब बना के ना इसको ख़त्म करो तुम। तो मैंने कहा अच्छा चलें ठीक है, फिर मैं यही कर लेती हूँ। हालांकि मटन के कबाब कोई भी नहीं बनाता, लोग ज़्यादातर बीफ के पसंद करते हैं या चिकन के ही बनते हैं, लेकिन बस फिर मैंने हस्बैंड के कहने की वजह से उसको ख़त्म करना था, इसलिए फिर मुझे ना इस तरह से उसको करना पड़ा। तो रूहान हस्बैंड के साथ बाहर कहीं गया हुआ था, तो मैं फिर आराम से मज़े से बैठ के ना तो कबाब बना रही थी, वरना उसकी छेड़खानियाँ ख़त्म नहीं होती। इस वजह से फिर मुझे ना किचन में ही ऐसा काम जो है वो करना पड़ता है। और अभी कबाब बन के पूरे ख़त्म नहीं हुए थे तो वो ना आगे हुए थे वापस। तो मुझे यहाँ पूछ रहा था कि मामा ये नगेट्स हैं, तो मैंने कहा नगेट्स नहीं है, ये कबाब है। कह रहा अच्छा फिर राइस के साथ खाने हैं ये। <laughs> मैंने कहा हाँ। अच्छा वो काम मेरा ख़त्म हो गया, उसको फ्रीज़र में मैंने रख दिया। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है मटन, और ये ना बोनलेस मटन है। तो इसको ना मैंने बिल्कुल बारीक बारीक पतले पतले से ना परत जो होते हैं पल्ले से क्या उसको कहते हैं, उसमें कट कर लिया है और उसमें मैंने नमक डाल दिया। इसको ना मैंने छलनी में डाल के रखा हुआ है। अभी थोड़ा सा सिरका इसके ऊपर ऐड कर दूंगी, जस्ट नमक और सिरका ही लगाया है। अच्छा, इस रेसिपी की ना एग्जैक्ट जो मतलब है ना क्वांटिटी वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दूंगी, आप वहाँ से ले सकते हैं। बिल्कुल सिंपल सी इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बनता है। यहाँ पे मैंने डाल दिया इसके अंदर लहसुन अदरक का पेस्ट और साथ ही काली मिर्च डाल दी। अगर फ़ौरन के फ़ौरन ताज़ी कुटी हुई डालेंगे ना उसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा। यहाँ पे मीट टेंडराइज़र मैंने डाला है टू से थ्री पिंच। अच्छा, जो नमक और सिरका लगा के गोश्त को रखा था ना, तो वो सिंक में मैंने थोड़ी देर के लिए रखा था ताकि थोड़ा ना उसमें से स्मेल वगैरह ख़त्म हो जाए और पानी जो है ना वो निकल जाए। तो बिल्कुल ये ड्राई है, देखें ना सारी चीज़ें ऐसे खुश्क सी हैं। इसको बहुत हल्के हाथ से हम लोगों ने ना रब करना है और इसको ना मिक्सअप करके तो ये इसकी मैरिनेशन जो है ना वो कंप्लीट हो गई है, इसको हमने रख देना है। खैर टाइमिंग वगैरह जो है ना वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही एक ही बार में लिख दूंगी। तो यहाँ पे ना ले लिया है ऑयल, टू से थ्री टेबल स्पून ही है ऑलमोस्ट। तो ये जो सारे इसके ना पीसीज हैं तो वो मैं ना फ्राई करने के लिए रख दूंगी। और इसको हालांकि मीट टेंडराइज़र लगा हुआ था, लेकिन फिर भी इसको ना काफ़ी टाइम लगा गलने में, और ये ना हल्की आंच पे ही बनना होता है, तो इसलिए फिर मैंने कहा साथ साथ ना वेजीज कट कर लेती हूँ जो इस रेसिपी के अंदर डलेंगी। आप चाहें तो कोई सी भी वेजीज डाल सकते हैं। मैंने तीन कलर की कैप्सिकम ले ली है और कुछ प्याज ले ली है मैंने, उसकी ऐसे कलियां सी ना अलग अलग सी कर ली हैं। तो ये दो मेरे बैच हुए थे, हल्की आंच पे ये बस बनता रहा है बनता रहा है, खुशबू सारे घर में फैल रही थी। इस रेसिपी को ना आप चिकन के साथ भी बना सकते हैं, तो वो फिर ज़रा झटपट से बन जाएगी। मैंने मटन के साथ बनाई थी, लेकिन बनी बहुत कमाल की थी, बहुत मज़े की बनी थी। तो मतलब रेस्टोरेंट टाइप की ना बनी थी रेसिपी जो है, और बाहर से ही खाते हैं इस तरह की चीज़, तो घर में तो बंदा कम ही ट्राई करता है क्योंकि बहुत टाइम टेकिंग चीज़ है, या चिकन के साथ बनाए तो फिर ज़्यादा अच्छा है। तो खैर उस साथ ही मैंने ना राइस भी बॉयल होने के लिए रख दिए हुए थे, क्योंकि वो मटन जो है अपनी जगह पे बन रहा था और मैं आहिस्ता आहिस्ता से अपने ना बाकी के काम ख़त्म कर रही थी। तो पानी पकना स्टार्ट हो गया था, तो मैंने राइस उसके अंदर डाल दिए थे। हस्बैंड को काफ़ी भूख फील हो रही थी, तो कह रहे जो तुमने सैलड साथ बनाना है ना, तुम हमें पहले ही सर्व कर दो ताकि तुम्हारा ना खाना रेडी होने तक हमें थोड़ी दोबारा से भूख लग जाएगी। मैंने कहा चलें ऐसे कर लेते हैं। फिर यहाँ पे मैंने लिया है खीरा, टमाटर और थोड़े से ना एग वाइट लिए हैं, मतलब वो बॉयल किए हुए एग लिए थे। योक मैंने निकाल दिया क्योंकि ऑलरेडी रेड मीट घर में बन रहा है ना, तो फिर योक जो है वो काफ़ी हैवीपन करेगा, इसलिए थोड़ी सी मैंने हेलोपिनो काट के उसके अंदर डाल दी थी। कोई सी भी चीज़ आप इसके अंदर ना ऐड कर सकते हैं। लाल लोबिया भी मैंने डाला है, रेड बीन्स जो होते हैं तो उसकी जगह आप किडनी बीन्स भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन इसकी जो सॉस बनती है ना वो इतनी मज़े की है ना, आपने वो सेम ही डालनी है इसमें। अच्छा, उसको ना मैंने दूसरी प्लेट में डाल दिया ताकि सही से ना हिल जुल सके। काली मिर्च ऐड कर दी मैंने, काला नमक ऐड कर दिया इसके अंदर, और ये ना एक से डेढ़ टेबल स्पून इसमें शहद का डाला है, और यहाँ पे डाल दिया है ज़ीरा पाउडर। नेक्स्ट इसके अंदर जाएगा ऑलिव ऑयल वन टेबल स्पून। और ये इतना मज़े का सैलड बनता है ना कि आप भी क्या याद करेंगे अगर आप इसको ट्राई करेंगे। इसमें ना ये जो डाला है ना शहद, वो स्किप नहीं करना, उसका अपना ही मज़ा है। अच्छा, उसके बाद लेमन जूस डाल दिया मैंने, तो ये ना बहुत मज़े की बनी थी। इसकी सॉस बहुत ज़बरदस्त है। बहरहाल बाकी चीज़ें जो है ना आप उसको मतलब चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो घर में चीज़ अवेलेबल है वो डाल लें, जो नहीं है उसको फिर रहने दें। तो अभी प्लेट से मैं दोबारा से इसको शिफ्ट करूँगी इधर बॉल के अंदर। और मैंने ना हस्बैंड और रूहान को भी सर्व कर दी थी, खुद भी मैंने थोड़ी सी खा ली थी क्योंकि मीट जो है ना वो टेंडर होने में काफ़ी टाइम ले रहा था। राइस मेरे बॉयल हो चुके थे, तो मैंने कहा चलो उतनी देर में मैं किचन जो है ना उसको भी नीट एंड क्लीन कर लेती हूँ, मेरे बाद का काम जो है ना वो भी ख़त्म हो जाएगा। चीज़ें जो है ना वो हाथ के हाथ ही ख़त्म होती रहे तो सही रहता है, वरना फिर आप खाना बना के जब थक हार के बैठ जाते हैं ना, फिर हिम्मत ही नहीं रहती कि आप जो खाना बनाने के टाइम पे बर्तन जमा हुए हैं उनको धो सके, फिर वो बात जो है ना वो नेक्स्ट टाइम पे चली जाती है। तो अभी मैं रेडी कर रही हूँ यहाँ पे उसकी सॉस जो मीट के साथ हमने ऐड करनी है। तो मैंने ना चिकन स्टॉक का एक क्यूब ले लिया है, ये मस्ट डालना है क्योंकि वो चिकन जो है ना वो हमारा फ्राई हुआ है, उसका सॉस में टेस्ट नहीं आएगा। तो पानी मैंने तकरीबन एक कप ले लिया था, तो वो चिकन स्टॉक का एक डाल दिया पीस और बाद में मैंने डाल दिया इसमें सोया सॉस और एक, एक टेबल स्पून जो है मैं शुगर की ऐड कर दी और वन एंड हाफ टेबल स्पून जो है ना वो मैं कॉर्न फ्लोर का ऐड कर दूंगी और बाद में काली मिर्च मैंने ऐड कर दी। अच्छा, इस सारी रेसिपी में जहाँ जहाँ भी ब्लैक पेपर यूज़ होती है ना, अगर आप ताज़ी कुटी हुई डालेंगे ना उसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त आएगा। तो बाद में सिरका मैंने डाल दिया इसके अंदर और अभी ना इसको इतना डिज़ोल्व करना है कि वो जो चिकन क्यूब है ना वो अच्छी तरह से उसके अंदर मैश हो जाए। तो दोनों बैच मेरे रेडी हो चुके हुए थे, मटन जो है वो गल गया था और फ्राई भी सही से हो गया था। तो अभी मैंने एक से टू टेबल स्पून ना और ऑयल का डाला है, तो इसमें लहसुन अदरक का एक क्यूब डाला है। उसका जब हल्का सा कलर जो है ना चेंज हो गया तो मतलब खुशबू आने लगी। अभी सारी वेजीज उसके अंदर डाल दी हैं। वेजीज को ना हमने इतना नहीं करना कि वो नरम हो जाए या पानी छोड़ दें, थोड़ी सी आंच जो है मैंने तेज़ ही रखी हुई है और इनको ना अच्छे से सोटे कर लेंगे हम। इनकी क्रंचीनेस जो है ना वो बरकरार रहनी चाहिए। देखिए कलर से भी अंदाज़ा हो रहा है कि वो बिल्कुल भी पकी हुई नहीं है। अभी वो जो बाकी का वो जो हमने फ्राई किया हुआ मीट था ना वो इसके अंदर डाल दिया है हमने। तो इसको ना हल्का सा मिक्सअप कर लेंगे ताकि ना मीट के ऊपर जो मतलब मसाला वगैरह लगा हुआ है ना वो सब्जियों के ऊपर भी लग जाए। ये देखिए ये काम जो है ना यहाँ पे बहुत जल्दी जल्दी से करने वाला है क्योंकि आँच जो है ना वो काफ़ी मैंने हाई रखी हुई है। अभी वो जो ऐसे सॉस रेडी की थी हमने वो इसके अंदर डाल देंगे। अच्छा, इसकी कंसिस्टेंसी जो है ना वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर थोड़ी थिक चाहिए तो थोड़ा और कॉर्नफ्लोर ऐड कर लें मिक्सिंग करते वक्त। अगर थोड़ा पतला वाला चाहिए तो पतला अपने हिसाब से कर ले। मैंने थोड़ा सा उसको ना रनी कंसिस्टेंसी का रखा था क्योंकि मैंने साथ में राइस बॉईल किए थे। तो अभी ये प्लेट जो है ना वो मेरी रेडी हो चुकी है और भूख जो है ना वो बहुत ज़ोरों की लगी हुई है, सब लोग बहुत ही वेट कर रहे हैं। तो होपफुली आप लोगों का आज का वीलॉग अच्छा लगा होगा और इस रेसिपी को आपने ज़रूर ट्राई करना है और Pancakes जो है ना उनको भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर दिया करें और अपने प्यारे से कमेंट में इजहार भी कर दिया करें कि वीलॉग आपको कैसा लगा। चैनल पे अगर न्यू है तो subscribe my channel and thank you for watching. Till the next video. अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।